बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हार्वर्ड एकेडमी की तरफ से आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम अपने एक नए सब्जेक्ट का आगाज़ करने जा रहे हैं जो कि फ़ाइनेंशियल Accounting है। और हम अपने कल्चर की बात करें तो फ़ाइनेंशियल Accounting अक्सर ही प्रॉब्लम रहा है। फाइनेंशियल फाइनेंस के जितने स्टूडेंट्स हैं, कॉमर्स के जितने स्टूडेंट्स हैं, बिज़नेस के जितने स्टूडेंट्स हैं, तो जब हम प्रोफेशनल बात करते हैं तो थोड़ा सा और भी प्रॉब्लम हो जाता है। प्रोफेशनल मीन के जब इन सब्जेक्ट को हमने अटैम्प्ट करना होता है एग्जामिनेशन हॉल में, लाइक कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन या फिर रियल एग्ज़ाम में, थोड़ा सा प्रॉब्लम और हो जाता है कि इनकी काफ़ी सारी चीज़ें कंबाइन हो जाती हैं। नॉर्मली कन्फ्यूजन जो छोटे लेवल पे होती है वो तब होती है जब हम सब्जेक्ट को समझ रहे होते हैं, यानी कि वन बाई वन टॉपिक को कवर कर रहे होते हैं, चैप्टर वाइज हम उसको कवर कर रहे होते हैं। लेकिन जब एट अ टाइम सारी चीज़ें हमारे पास आ जाती हैं तो एक अमेज़ा टाइप बन जाता है, एक कंपाउंड टाइप बन जाता है, तो जिसमें हमें प्रॉब्लम होता है उस नॉलेज को टैकल करने में। तो इंशाल्लाह ये सिलेबस हम इस तरीके से कवर करेंगे कि आप लोगों को कंसेप्ट जो है एक ही जगह पे लेके चलने में कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। हमने ज़िंदगी की सादा फहम मिसालों से लेके चलना है, घर के मामलात, रोज़मर्रा के हमारे जो मामलात हैं उनसे हमने Accounting को समझना है और हमने अप्लाई करना है। और फिर हम इस तरीके से Accounting को समझने की कोशिश करेंगे कि एक ले मैन है, एक कॉमन स्टूडेंट भी है, तो वो फाइनेंशियल Accounting में जितनी चीज़ें सीखी हैं वो अपने घर के मामलात में और डेली जो छोटा मोटा अगर कोई बिज़नेस कर रहे हैं तो उसमें भी अप्लाई कर सकें। तो आगाज़ करते हैं अपने कोर्स का हार्वर्ड अकेडमी के प्लेटफॉर्म से। Introduction to Accounting and business. Business का ही हम अकाउंट फॉर करते हैं, उसी का हिसाब किताब रखते हैं, तो लिहाजा हम Accounting को बिज़नेस से अलग नहीं कर सकते। Accounting की बिज़नेस में ज़रूरत uh, क्यों पेश आई कि बिज़नेस के मामलात ऐसे होते हैं, दिन हर आने वाले दिन में अगर सोल प्रोप्राइटरशिप का बिज़नेस है, आपका पार्टनरशिप का बिज़नेस है या जॉइंट स्टॉक कंपनी का बिज़नेस है, तो उसके अंदर डेली बेसिस पे इतनी सारी ट्रांजैक्शंस हो रही होती हैं कि उनको एक ही वक्त में जो है वो टैकल करना मुश्किल हो जाता है। तो उसको प्रोफेशनली एक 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 प्रॉपर तरीके से हैंडल ना किया जाए तो हैंडल नहीं हो सकता। इसीलिए हम बिज़नेस में अकाउंट्स को लेके आते हैं, यानी कि एक ये स्किल है जो आपके बिज़नेस को इवेल्युएट करने के लिए बताती है कि आप किस पोजीशन पे ऑपरेट हो रहे हैं, आप प्रॉफिट में जा रहे हैं, आप लॉस में जा रहे हैं, आपकी डेली बेसिस पे कितनी परफॉर्मेंस थी, कितनी सेल थी, कितनी परचेजेस थी, और एट एनी टाइम आप उसकी जजमेंट कर सकते हैं कि आप फिनेंस आपका बिजनेस जो है वो किस पोजीशन पे खड़ा है। तो हम ये कह सकते हैं कि Accounting को हम अपनी सहूलत के लिए बिज़नेस में लेके आते हैं। बिज़नेस क्या है? कारोबार है जिससे हम फ़ायदा कमाना चाहते हैं, प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं। वो एक इंडिविजुअल भी हो सकता है जिसको हम सोल प्रोप्राइटरशिप कहते हैं। अगर एक से ज़्यादा लोग इकट्ठे हो जाते हैं तो उसको हम पार्टनरशिप कहते हैं, और जब इससे भी ज़्यादा लोग इकट्ठे हो जाते हैं तो उसको हम कंपनी की जो है वो तनाज़ुर में लेके जाते हैं, जॉइंट स्टॉक कंपनीज बनती हैं।
अच्छा, objective after studying this chapter you should be able to, तो हमने इस चैप्टर को करने के बाद किस जगह पे पहुंच जाना। Number one, describe the nature of a business, कि बिजनेस का नेचर क्या है, हम इसके बारे में बात करेंगे। सेकंड नंबर पे describe the role of accounting in business, कि बिजनेस में अकाउंटिंग का रोल क्या है। Let's suppose आपका घर के अंदर क्या रोल है, आप घर में नहीं होते तो कौन सा काम आपकी वजह से रुक जाता है, आप या घर का जो एक सरबराह है घर में नहीं होता तो काम कौन से रुक जाते हैं, क्या वो सारी चीज़ें सेम चलती रहती हैं कि नहीं चलती रहती। सेम इस तरीके से बिज़नेस को अगर हम एक घर समझें तो उसमें अकाउंटिंग का क्या रोल है। अगर अकाउंटिंग को उस बिज़नेस से निकाल दिया जाए तो बिज़नेस क्या रह जाता है, बिज़नेस को कौन से प्रॉब्लम पेश आ सकते हैं, ये हम देखेंगे। तीसरे नंबर पर describe the importance of business ethics and the basic principles of proper ethical conduct, कि बिज़नेस के अंदर जो है एथिक्स, इखलाकियात का क्या रोल है और उसके उसूल कौन से हैं जिनसे एथिकल कंडक्ट या एक उसूल ज़वाबित बना सकते हैं। चौथे नंबर पे है describe the profession of accounting, की अकाउंटिंग का जो एक प्रोफेशन है इसको हम किस तरह समझ सकते हैं, ये क्या प्रोफेशन है, ये किसका, इसका काम क्या होता है, इसकी जिम्मेदारियाँ क्या होती हैं। इसके बाद हम देखेंगे summarise the development of accounting, कि अकाउंटिंग को अगर हम समझना चाहें डेवलपमेंट क्या होती है, ऐसे आहिस्ता आहिस्ता जैसे आप एक बीज ज़मीन के अंदर बोते हैं उससे पौधा निकलता है और पौधा जब बड़ा हो जाता है तो उस पर फल लगते हैं और फल काट के हम उसको खाते हैं या इस्तेमाल करते हैं या उससे फ़ायदा उठाते हैं। तो ये क्या है, एक पौधे की डेवलपमेंट। इसी तरीके से जो सब्जेक्ट अकाउंटिंग है इसकी डेवलपमेंट कैसे होती है ये भी हम देखेंगे। इसके अलावा यहाँ पे है principles and relate them to the practice, कि इसके उसूल क्या हैं और इसको प्रैक्टिस में हम कैसे लेके आ सकते हैं, यानी कि अमली तौर पे इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। छठे नंबर पे state the accounting equation and define each element of the equation. हम अकाउंटिंग इक्वेशन जो कि इंतहाई अहम होती है लेकिन उसी के ऊपर ही पूरी अकाउंटिंग बेस कर रही होती है, हमें उसको समझना होता है, बार बार उस पर हमने फोकस करना होता है। नेक्स्ट हमारा क्या होगा, explain how business transactions can be stated in the terms of the resulting change in the basic elements of the accounting equation, कि जो आपकी ट्रांजैक्शंस होती हैं वो किस तरीके से होती हैं और आपने उनको परसीव करना होता है और फिर उसको रिकॉर्ड में लेके आना होता है और उसकी बेसिस पे वो अकाउंटिंग इक्वेशन को कैसे, यानी कि आपकी अकाउंटिंग की इक्वेशन जो है वो लेफ्ट साइड राइट साइड, यानी कि assets is equal to liabilities plus equity, तो उसमें क्या चीज़ इम्पैक्ट हो रही है। आठवें नंबर पे describe the financial statements of a proprietorship and explain how they inter relate, के जो हम प्रोप्राइटरशिप की एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे भी बात करेंगे और उनको रिलेट भी करेंगे, यानी कि जो उसके एलिमेंट्स हैं, यानी कि आपका ट्रेडिंग अकाउंट है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, आपकी बैलेंस शीट है, आपका आ, बाकी जितने उसके साथ हैं, यानी कि चेंजेस इन इक्विटी है, और इसके अलावा कैश फ्लो वगैरह के स्टेटमेंट है। हम जैसे जैसे आगे चलते जाएंगे वो सारे के सारे एलिमेंट हम कवर करेंगे। नौवें नंबर पे use the ratio of liabilities to owners equity to analyse the ability of a business to withstand poor business conditions, कि आपकी जो लाइबिलिटीज़ हैं ऑनर्स इक्विटी के साथ किस तरीके से आप उसको एनालाइज कर सकते हैं और वो आपको किस तरीके से बताती है कि आपका बिजनेस किस जगह पे है, आप लॉस में जा रहे हैं या आप प्रॉफिट में जा रहे हैं या आपकी क्या स्टेटमेंट है। अच्छा, यहाँ पे सबसे पहले जब हम ये तो इंट्रोडक्शन हमने बात कर ली, थोड़ा सा हमने इसके बारे में बात कर ली कि accounting as a subject business के अंदर कैसे लाया जाता है और ये एक एज हेल्पिंग टूल है। जिस तरीके से पहले इंसान जो होता था वो दुश्मन के साथ अगर लड़ना हो तो वो पहले कोई एक वक्त होता था कि पत्थर का इस्तेमाल करता था, फिर डंडा उसने, फिर डंडे की कोई और शक्ल, फिर उसने तलवार का इस्तेमाल किया। अब जो उसके पास राइफल होती है, पिस्टल होता है, जिससे वो तेज़ी से, और अब उससे और भी जदीद हथियार आ चुके हैं जिससे अपने दुश्मन से नबर्द आज़मा हो सकते हैं। तो सेम इस तरीके से आप बिज़नेस को चलाना चाहते हैं तो आपके पास ये जो आर्ट है, ये जो एक सलीका है, अकाउंटिंग एक टूल के तौर पे काम करता है। जितनी आप अच्छे स्किल्ड होंगे उतना ही आप अपने बिज़नेस के मामलात को अच्छे अकाउंटिंग के साथ लेके चलेंगे, अच्छा हिसाब किताब रख सकेंगे। जब आप हिसाब किताब रखेंगे आपको पता होगा कि आप प्रॉफिट में जा रहे हैं, लॉस में जा रहे हैं। आप अगर लॉस में जा रहे हैं अवॉइड कैसे कर सकते हैं, प्रॉफिट में जा रहे हैं तो प्रॉफिट को इंक्रीज़ कैसे कर सकते हैं। अच्छा, तो इसको अब डिफ़ाइन करना लाजमी है। अकाउंटिंग जो है इसको डिफ़ाइन जब हम करेंगे, अगर आप डेफिनेशन को सही तरीके से समझ जाएंगे तो आप इसके रोल के अंदर जितनी चीज़ें पढ़ी जाती हैं आगे चल के, फिर इसी के तनाजुर में आपको समझ आ जाएगी कि हम ये क्या कर रहे होते हैं। स्टेप वन क्या होता है कि आपकी बिज़नेस है, let's suppose आप कोई छोटा सा कारोबार करते हैं, हम सोल प्रोप्राइटरशिप का एक किराना स्टोर से बात शुरू कर लेते हैं। वो सिंपल है, आपके मोहल्ले में, आपके गली गली में एक किराना स्टोर होता है। तो वो बिज़नेस कर रहा है, अब डेली वो कुछ सामान लेके भी आता है मार्केट से और फिर सारा दिन उसमें से बेचता भी रहता है। अब उसने क्या करना है, सबसे पहले उसका काम है कि वो देखे कि आपके बिज़नेस के अंदर क्या चीज़ कम है, क्या चीज़ पूरी पड़ी है और क्या चीज़ लेके आने वाली है। अब वो एनालाइज करेगा और जो ही उसको ये सिचुएशन का पता चलेगा फिर जाएगा वो मार्केट से वो जो चीज़ें उसकी ज़रूरत की हैं वो लेके आएगा। अब जो बिज़नेस के अंदर उठा के लेके आया, उसने पेमेंट की, उसको पहचानने की ज़रूरत है। उसको एनालाइज करेगा कि आज के दिन में मैंने जो चीज़ें ख़रीद के अपनी शॉप के अंदर लेके आया वो कितनी थी, मैंने जितनी पेमेंट्स की, और कितने लोग, कितने ग्राहक मेरे पास आए जिनको मैंने चीज़ें दी और उनसे पैसा लिया। यानी कि दो चीज़ें, एक कैश का आउटफ्लो है, एक कैश का इनफ्लो है। यानी कि जो चीज़ें वो मार्केट से परचेज़ करके लेके आता है एज ए कस्टमर, वो उसको पे करता है और जवाब में जब वो चीज़ें अपनी शॉप में लेके आता है तो बेचता है लोगों को। तो अब लोगों को चीज़ें वो देता है, उसके बदले में पैसा लेता है। तो पैसा जा भी रहा है, पैसा आ भी रहा है। अब उसको दोनों को सेग्रीगेट करना पड़ेगा कि समझना पड़ेगा कि मैं बिज़नेस के अंदर क्या चीज़ें लेके आया हूँ, बिज़नेस के अंदर मैंने जो चीज़ें रखी हैं और दूसरे नंबर पे मैंने पूरे दिन के अंदर कितनी सेल्स की हैं, कितने लोग मेरे पास आए जिन्होंने मुझे पैसे दिए और चीज़ें लेके गए। अब इन दोनों में फ़र्क नहीं कर पाएगा तो Accounting की वो पहले अलिफ बे से आगे ही नहीं जा पाएगा। तो ज़रूरी है कि वो एनालाइज करेगा। ये क्या है, लुकिंग एट द इवेंट्स। क्या इवेंट है, जब भी वो कोई चीज़ अपनी शॉप के अंदर लेके आता है या उसकी शॉप से कोई चीज़ निकलती है, उसको ये जज करना ज़रूरी है। कोई भी इवेंट होता है, यानी कि चीज़ का आना, चीज़ का जाना, पैसे का जाना, पैसे का आना, ये दोनों इवेंट्स हैं उसके लिए। That have taken place and thinking about how they affect the business. वो देखेगा कि बिजनेस को किस तरीके से हर एक चीज़ अफेक्ट कर रही है, यानी कि अगर वो इस चीज़ को बगौर मुताला नहीं कर सकता, यानी कि वो लुक नहीं कर सकता क्या इवेंट हो रहा है दैट हैव टेकन प्लेस, यानी कि अब गाहक को वो चीज़ें दे पैसे ना ले, तो इट्स मीन कि उसके अंदर कोई चीज़ नहीं है। जब चीज़ों को हिसाब किताब रखेगा कि यानी कि पैसा पे करने वाला, पैसा रिसीव करने वाला, दोनों मामलात को देखेगा, तो फिर जो है यहाँ से बात शुरू होती है। जो भी उसकी बिज़नेस के अंदर यानी कि उसकी शॉप के अंदर चेंज आएगी, हम किराना स्टोर को फोकस कर रहे हैं, सोल प्रोप्राइटरशिप को बात माइंड में रखते हुए, तो उसकी बिज़नेस के अंदर जब भी कोई चीज़ आएगी, जब भी कोई चीज़ जाएगी, इवेंट अकर हो गया, अब उसने देखना है कि चीज़ आई है या चीज़ गई है। तो ये है प्रोसीजर एनालाइजिंग का। उसके बाद सेकंड स्टेप क्या है, स्टेप टू रिकॉर्डिंग, कि जब वो चीज़ अपने बिजनेस के अंदर लेके आया है, पैसे पे किए हैं, उसको रिकॉर्ड करे, यानी कि पेमेंट्स, अगर कैश का हिसाब किताब रखा है तो पेमेंट्स में वो लिखेगा कि आज के दिन में मैंने पाँच बार पेमेंट्स की, पहली दफ़ा मैंने पाँच हज़ार किया, दूसरी दफ़ा दस हज़ार किया, तीसरी दफ़ा तीन हज़ार किया, व्हाट्सएवर। और जब पूरे दिन के अंदर सेल्स करेगा तो कैश आएगा, उसको भी रिकॉर्ड करेगा, यानी कि entering financial information about events into the accounting system. जो उसका Accounting सिस्टम है वो कंप्यूटर हो सकता है, उसके अंदर सॉफ्टवेयर हो सकता है, या फिर सिंपल वो एक लेजर बना सकता है, या फिर सिंपल एक कॉपी पे नोट कर सकता है। एक पेज पे वो लिख रहा है जितनी वो चीज़ें लेके आ रहा है, यानी कि पेमेंट्स कर रहा है, दूसरी साइड पे जितनी वो चीज़ें दे रहा है और उसके बदले में पेमेंट्स रिसीव कर रहा है, तो वो रिकॉर्ड कर लेगा। जब रिकॉर्ड कर लेगा तो जब दिन उसका पूरा ख़त्म हो गया, अब रात के नौ बज रहे हैं, दस बजे हैं, जब उसका बिजनेस का टाइम क्लोज हो रहा है, तो फिर उसको क्लासीफाई करेगा कि मैंने पेमेंट्स कितनी की और कैश की सेल्स कितनी की। अब यानी कि sorting and grouping similar items together, यानी कि अगर उसने पहले सेग्रीगेट नहीं किया था पेमेंट्स और यानी कि सीरियल नंबर वन पे पेमेंट की, सीरियल नंबर टू पे sale, three sale, four sale, five sale, six sale, seven पे फिर पेमेंट, तो जो पेमेंट्स की हैं वो अलग कर लेगा और जो कैश रिसीव वाली हैं वो अलग कर लेगा। तो इसको हम क्या कहेंगे, क्लासीफाई कर लेगा, यानी कि सॉर्ट आउट करेगा एंड ग्रुप करेगा किस चीज़ को, सिमिलर आइटम, यानी कि पेमेंट्स के अलग और जो है कैश रिसीविंग के अलग, टुगेदर फिर इकट्ठा कर लेगा उनको, यानी कि अलग अलग दोनों कर लिए, यानी कि उसको फिर समरी मिल जाएगी कि आज के दिन में दस हज़ार की पेमेंट की थी और बारह हज़ार की सेल की थी, तो मेरा फिर अब जो है वो जब समराइज़ करेगा तो अब उससे घर वाला कोई पूछता है, दोस्त कोई पूछता है, या उसका जो ऑनर है वो कोई पूछता है कि जी आज के दिन में आपने क्या परफॉर्मेंस की, तो वो कहेगा कि जितनी मैंने चीज़ें खरीद के लेके आया था, लेट्स सपोज हम अज्यूम कर लेते हैं मैं दस हज़ार की चीज़ें लेके आया था और सारी मैंने सेल कर दी और बारह हज़ार की सेल हो गई। इट्स मीन के टू थाउजेंड उसने पूरे दिन में अर्न किया। तो ये एक समरी बन जाएगी कि एक दिन में उसने दो हज़ार अर्न किया, ये समरी बन जाएगी।